बाबा महाकाल के दरबार में इन दिनों सावन की तेयारियां जोर शोर से चल रही है सावन में लाखोश रधालूओं के मंदिर में आने की संभावना है जिसको लेकर प्रशासन तेयारियों में जुटा हुआ है इसके साथ ही गुरुवार से गर्भग्रे के रुद्र यंद्र, चांदी द्वार, नंदी द्वार की सफाई का काम भी शुरू हो चुका है सफाई का ये काम दो जुलाई दुफैर एक बजे से शाम पांच बजे तक किया जाता है जिसकी वज़े से गर्भ ग्रे में श्रधालू का प्रवेश वर्जित किया गया है चानकारी के मुदाबिक दल्ली के रहने वाले एक श्रधालू ऐसे हैं जो पिछले 12 सालों से हर त्योहार पर महाकाल मंदिर में सफाई करवाते हैं जो कि इन दिनों उज्जेन आये हुए हैं और अपनी टीम के साथ सफाई के इसकाम को करवा रहे हैं हर साल बाबा महाकाल के गर्पग्रे मेर उद्रयंत्र चांदी द्वार के साथ ही बाबा महाकाल के अबूशनों की सफाई करवाने वाले व्यक्ति का नाम सुशील वर्मा है सुशील दिल्ली में प्रॉपटी डीलिंग का काम करते हैं सुशील ने कहा कि मेरी ऐसी कोई मनोकामना नहीं है, मैं सिरफ बाबा महाकाल की सेवा करना चाता हूँ, बाबा महाकाल ने मुझ पर क्रिपा की है, जब तक हो सकेगा मैं इस कारे को इसी तरह करता रहूँगा। उन्होंने आगे बताया कि वो हर साल तीन से चार बाबा महाकाल के दर्बार में आते हैं, उनकी टीम में करीब 6 लोग हैं, जो कर्ब घ्रे, चांदी द्वार, नंदी द्वार, रुद्र यंत्र, रजत मंडित दिवार के साथ ही बाबा महाकाल के अभूशन छत्र, मुकुट की सफाई करते हैं, क्योंकि सावन में बाबा महाकाल की सवारी निकलनी है, इसलिए हम लोग सवारी में निकलने वाली पालकी के साथ ही अन्य सामानों की भी सफाई करते हैं, वो सिरफ बाबा महाकाल के दर्बार में ही नहीं, बलकि सहयोगी, बलदेव जी, महावैशनु देव की चाय तक नहीं पीते आपको बता दे महाकाल एश्वर मंदिर में हर काम के लिए टेंडर जारी किये जाते हैं सुर्शील शर्मा मंदिर में गर्ब घ्रै और आभूशनों की सफाई के लिए अपनी कमपनी महाकाल रियल स्टेट के नाम पर टेंडर भरते हैं और इसमें हर काम को करने की राशी निशुल्क होती है बताया जाता है कि वर्तमान में भी श्रधालू सुशील शर्मा ने तीन सालों के लिए सफाई का ये टेंडर भरा है और इसी के माध्यम से वो मंदिर में निशुल्क सेवाएं दे रहे है